हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 1993 की स्लिव है एक ठीलर मिस्ट्री मूवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ इस मूवी पे हमारी मेन ग्यारेक्टर बिल्डिंग में मूव होती है पर यह बिल्डिंग बहुत ही अजीब है मूवी जैसे प्रोग्रेस होती है तो बहुत ही अजीब हो गरीब चीज़े उसे पता चलती है तो चलिए इस मूवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं वोवे स्टार्ट होती है और एक लेड़ की अपने बैलकने में खड़ी होती है। उसके पास एक आदमी आता है और उसे पूश्च कर देता है। यह जो इंसिदंट हुआ था इसे अप कुछ दिन गुजर चुके है। जिस apartment में incident हुआ है उसी apartment को हमारी man character जिसका नाम है Carly कि अब देख रही है उसके इज़नों से सब कुछ घर के बारे में पदाती है और Carly को भी एक घर बहुत पसनाता है बेखसे में हम देखते है, यह कारली जब काम पर होती है तब उसे कॉल आता है, इस घर को बाय करने के लिए उसका application अप्रो हो चुका है, यह application इतनी जल्दी अप्रो हो जाएगा वो एक्सपेक नहीं कर रहे थी क्योंकि कभी भी इतनी जल्दी नहीं होता, कारली फिर अपना सब सामन लेकर उस फ्लैट में मूँव होने के लिए रेडी होती है, वो अपना सामन लेकर जा रहे थी और उसके दोनों हैंड इंगेश थे, डोर मैन कहीं भी आसपास नहीं था, तब हमारा और एक मेंन कैरिकर है जिसका नाम है जेक, ये डोर ओपन करने में उसे मदद करता है, जेक उसे कहता है, ये आसपास का एरिया मुझे बहुत ही अच्छी तरीके से पता है, अगर तुम्हें कोई भी हल्प चाहिए, तो मैं तुम्हें कर सकता हूँ, कारली भी इसके लिए थैंफुल है, कारली के एक दिन शूपर शॉप में कुछ बाइक कर रही होती है, तो ये बहुत ही इंट्रिक्स है, उसे एक बुड़ा आत्मी, जिसका मैं एलेक्स ये देख रहा होता है, ये उससे बात करता है, और कहता है कि मैं भी तुम्हारी बिल्डिंग में रहता हूँ, कारली सब बाइक करक एलेक्स कहता है, कि मैं तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा, पर तुम्हारे फ्लैट में जो पहले रहती थी, तुम उसी की तरह दिखती हो, मुवी के बस में जिस लड़की को बिल्डिंग से धक्का दिया गया था, उसका नाम था नियोमी सिंगर, एलेक्स कारली को कहता है, कि भी बाते करते हैं, एलेक्स एक प्रोफेसर है, तो टीजिंग करने के लिए एक नई सिटी में जाने वाला है, अगले कुछ सीन में, कारली अपने घर पर है, और अपने सब काम कर रही है, वो जब शौवर ले रही है, तब हम देखते हैं, कि उससे कोई रेकॉर्ड कर रहा ह हमें बहुत सारे मोनिटर्स देखते हैं, और सब कुछ बिल्ली में रेकॉर्ड हो रहा है, अभी रेकॉर्डिंग कर कोन रहा है, यह हमें आगे पता चलेगा, नेव में बहुत सालों से एक रिलिशन्शिप में थी, वो टॉक्सिक बन चुगी थी, तो उसने ब ब्रेक अप क कुछ नया लिखने के लिए वो स्ट्रगर कर रहा है, बहुत जाक से केता है, कारली इन तुमारे बुक्स पढ़ी है, उसे पसन आई, एक जोट था, तो कारली वही के वही उसे क्लियर कर देती है, वो कहती है, कि मैंने अभी तक तुमारे कोई भी बुक नहीं पढ़ी, जाक सिन में हम देखते है, कारली अपनी और एक नेवर से मिलती है, इसका नाम है वाइडा, वाइडा एक मॉडल है, कारली घर पर आती है, तब उसके लिए as a gift एक टेलिस्कोप को ही रख कर गया है, एक कार्ड भी इसके साथ है, पर एक किसने दिया है उसका नाम उस पर नहीं है इसमें सिव लिखा है, कि तुवारा secret admirer में हूँ, next day कारली जब jogging के लिए जाती है, तो अचनक से जैक उसके सामने आ जाता है, जैक कारली की बिल्ली में रहता है, कारली बहुत ही डर जाती है, जैक भी उसे apologize करता है, जैक ने कारली को book send किये थे, उसके बारे में जैक उस पुशी और controlling character है, कारली को कोई control करें, यह उसे पसंद नहीं है, यह दोलों आगे jog करते है, तो कारली उससे बुझती है, क्या तुमने मुझे टेलिस्कोप भेजा था, जैक यह ता है कि नहीं, जोग करकर कारली जब बिल्लिंग दगाती है, तो वहाँ ambulance और police है, कारली को फ वाइडा और जैक एक दूसरे से बात कर रहे है, इनके बात करने की तरीके से लगता है, कि दोनों relationship में, जैक वाइडा को पैसे दे रहा है, यह भी हो देखती है, कारली को सब लोग कहते है, कि वो नयोमी की तरह दिखती है, पुरा न्यूस वेपर निकालती है, और उसमें उसकी फोटो देखती है, वो सप्राइस होती है, क्योंकि नावमी और उसमें बहुत सारी similarities है, नेक सिंवन देखते है, कि कारली ने एक पार्टी रखी है, उसके कुछ गलिक्स और बेली में कुछ लोग को जानती है, इन सब को उसने बुला है, उसने जैक को invite नहीं किया था पर फिर भी वो यहां आ चुका है, इस party में कोई telescope से देखता है, और एक कबल intimate हो रहा है, यह जाग कर देखती है, सब लोग इसमें interested हो जाते है, और सब लोग इसे देखते है, पार्टी कतम होती है, और सब लोग चले जाते है, जेक यही रुखता है, जेक कारली से बुझत बहुत सारे mirrors होते है, यह mirrors उसे insecure feel कराते है, जेक कहता है, कि वहाँ कोई भी mirror नहीं है, जेक intimidating है, तो कारली भी इसके लिए मान जाती है, जेक के जाने के बाद हम देखते है, कि जैक अभी भी कारली के घर पर है, जैक कारली से पुझता है, कि तुम जादा बाहर नहीं जाती वो कारली को डिनर पर लेकर जाना जाता है, कारली कहती है, कि शायद हम जा सकते है, जैक इसे as a yes लेता है, एक दिन कारली अपने basement में cloth wash कर रहे थी, तभी अचनक से light चली जाती है, वो अंदर burn होती है, और बहुत डर जाती है, वहाँ जेक पहुझ जाता है, उसे बाहर नि करता है, कि मेरी इस तुम से कम है, इसे वाज़े से हम एक दुसरे के लिए सही नहीं है, कारली कहते है, कि मैं एक वीडियो गेम डेवलोपर हो, इसलिए हमेशा घर पर ही रहता है, यह दोन हैंग आउट करते है, जेक कारली से कहता है, कि तुम बहुत ही प्यूटिफुल हो, वो उसके करीब आता है और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है हम यहाँ देख सकते हैं कि जो भी सब कर रहे हैं यह सब record हो रहा है एक दूसरे के साथ बहुत सारे time बिताने लग जाते हैं एक दिन से कारली से कहता है कि तुम्हारा application fast अप्रोव हो गया था यह मेरी वज़ेस हुआ था एक्चुल में यह पूरी building जेक की ही है कारली यह सुनकर surprise होती है जेक कहता है कोई भी मुझे परिशान न करें इसलिए बात में किसी को भी नहीं बदाता कारली बुछती है कि जब से मैं move होई हूँ क्या तुम्हारी नजर हमेशा मुझे पर थी जेक कहता है कि मुझे लगता है कि हम दोनों एक दुसरे के लिए perfect fit है इसके बाद नेक्सी में हम एक room देखते है जहाँ पर पूरे building में हर एक आदमी के recording होती है पर पता चलता है कि ये recording जेक की कर रहा है कारली जब काम पर है तो अपने friend से बात करती है उसकी friend और जैक ये दोनों weekend पर बाहर गए थे कारली बुछती है कि या तुम दोनों के बीच में कुछ हुआ पर उसकी friend कहती है कि वो हमेशा तुमारे बारे में बाते करता रहा कारली भी अपने new relationship के बारे में उसकी friend को कहती है कारली जब घर पोच्छती है तो जेक ने बहुत सारे roses उसके घर में रखे हुए है घर में जैक भी है कारली उसे देखकर बहुत ही surprise होती है वो पोच्छती है कि तुम अंदर के साय है जैक कहता है कि तुमारा door open था कारली कहती है कि मेरा door में कभी भी open नहीं रखती जैक को मालूम है जैक और कारली अब एक साथ है जैक उसे कहता है जैक एक अच्छा आदमी नहीं है नियोमी के साथ भी उसका चक्कर था नियोमी जैक की वज़े से बहुत इडस्टब थी यह चीज उसने अमने साइकोलोजिस्ट को भी कही थी वो अमिर है तो उसे लगता है कि यह सब कुछ कर सकता है क्या उसने तो हैं बता है कि पूरी बीटिंग उसकी ही है कारली गे थी कि हाँ मुझे पता है और जैक को निकल जाने के लिए यह सब जएक देखी रहा था तो कारली को कॉल करता है उसे डीनर के लिए बहार लेकर जाना जाता है यह रेस्टार में आते हैं पर सब लोग के सामने ही एक दुसरे से बहुत फ्लेट करते है आस पास के लोग ही इन्हें देखकर awkward हो जाते है रात में घर आकर एक दुजरी के साथ intimate हो जाते है कारली बीच रात में ही फिर से अपने अपार्मेंट में जारी होती है जेक कहता है कि तुम यही सो सकती हो मौर्ने में हम breakfast कर सकते है एक relationship के तरह है तो कारली यह नहीं चाहती कारली कहती है कि मैं hurt होने से बहुत डरती हो कारली जेक से पूछती है क्या तुमारी और Naomi के कोई relationship थी जेक कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है एक बार उसने मुझे पर move करने की कोशिश की थी पर मैं interested नहीं था जेक को याद आता है और कहता है कि जेक और Naomi की relationship थी रात में कारली जेक को call करती है वो एक जूट कहती है वो गयती है कि मैं Naomi मुझे से बात कर रही थी तो उसने कहा कि तुमारा और Naomi का relationship था जेक और वाइडा को भी कारली ने एक साथ देखा है और कारली को जेक बहुत ही अजीब लगता है तो उसके वाइडा में और भी information निकलवाने के लिए वाइडा से वो बात करना चाहती है तो वाइडा बहुत ही busy है तो उससे वो बात नहीं कर पाती नेकसे वाइडा जो बैसमें में अपनी लॉंट्री कर रही होती है तभी उस पर हमला हो जाता है कारली वाइडा की चीखे सुन दिये जब वो नीचे जाती है तब उसके पास जैक है इस सीन से लगता है कि जैक नहीं वाइडा का murder किया है जैक को internet करने के लिए पुलिस लेकर जाते है पुलिस उससे कहते हैं कि तुम्हारी building में दो लड़कियों की date हो चुकी है यह coincidence नहीं हो सकता वाइडा की apartment में जैक की photos थी यानि कि एक दूसरे की relationship में हो सकते है यह भी पुलिस को शब जाता है जैक कहता है यह फ्रेम किया जा रहा है यह सब जैक कर आओगा जैक अजीव है यह पुलिस को बताता है पर पुलिस इस पर बिलिव नहीं करते कारली जैक से बहुत ही डरी हुई है वो जैक के साथ है वो जैक को कहती है कि जैक को बेल मिल सकती है जेक कहता है कि अगर वो वापस आया तो अग पता चल जाएगा कारली कहती है कि कैसे पता चलेगा जेक फिर उसे उसके सिक्रेट रूम में लेकर जाता है जहाँ पर वो सब कुछ रेकॉर्ड करता है उसे वो सब कुछ दीखाता है और कहता है इस बिल्ली में हर एक आदमी को हम देख सकते है जेक की मदर एक टीवी शो करती थी जेक को देने के लिए उसके पास टाइम नहीं था तो हमेशा अपनी मदर को टीवी पर ही देखता था वो बड़ा हो गया उसकी मदर गुज़र जाने के बाद उसकी आदत नहीं गई सब लोग के घर में क्या चल रहा है यह उसे देखना अच्छा रखता है कारली यह सब देख कर बहुत ही शौक्त होती है कारली फिर इस सिस्टम को पुरी तरीके से जान लेती है सब लोग के घर में का चल रहा है यह देखने के लिए कारली भी बहुत ही क्यूरियस है वो बहुत गंडों तक यही देखती रहती है एक स्क्रीम पर वो देखती है तब एक चोटी लड़की को उसके स्टेफ फादर मोलेस्ट करते है यह देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है नेकसे यह चोटी लड़की और उसके स्टेफ फादर कारली से लिफ्ट में मिलते है यह चोटी लड़की कारली से कहना चाहती है कि उसके साथ जो हो रहा है गलत हो रहा है पर वो बोल नहीं पाती कारली को क्या चल रहा है सब कुछ पता है पर वो डारेकली बोल भी नहीं सकती वो फिर कॉल करकर सेफ़ फादर को धमकाती है अगर फिर इसे उसने उस लटकी के साथ कुछ भी किया तो उसे मार देगी इसके पास स्टेफ फादर भी डर गया और उस लड़की से उसने माफी मांगी ये सब कारली ने उस मॉनिटर्स पर देखा कारली जेक से बात करती है वहती है कि जो भी तुम कर रहे हो इसी वज़े से तुम्हारे पास बहुत जादा पावर आजाती है ये सही नहीं है लोग की लाइफ प्राइवेट होती है तो ऐसे उससे रहने नहीं चाहिए जेक कहता है कि जिस तरह से तुमने उस चोटी लड़की को हेल्प कि उसी तरह से हम सब लोग को हेल्प कर सकते है कारली जो घर पर पोच्छती है तो वहाँ फिर से जेक अल्रेडी घर पर था जेक के हाथ में गन भी है वो कारली को जेक को कॉल करने के लिए कहता है जेक ताम कर रहा था तो कारली घर में क्या चल रहा है ये उसने नहीं देखा वह नीच आता है तो जेक उस पर भी गन रखता है कहता है कि तुमने नायोमी को मारा है, यह तुम एडमिट करो, जेक इस पर मरा करता है, जैक कहता है कि जिस तरह से तुम्हारी मदर मरी थी, शौर में से गिरक है, उसी तरह से एलेक्स भी मरा है, तुम ही हो, जो सब लोग को इस बिल्ली में मार रहे हो, जेक जैक से कहता है कि तुम्हारे पास नावमी को मारने के लिए मोटिव था, मैं हमेशा से सब कुछ देख रहा था, इस घर की जावी नावमी नहीं तुम्हें दी थी, इसी वज़े से हमेशा तुम अंदर आ जाते हो, तुम नावमी के साथ रिलेशन्शिप में थे और तुम्हें प्रॉलम आ पुलिस फिर इन दोनों का स्टेटमेन्ट खसे, जैक के पास अपरमेंड की जुचावी थी यह भी पुलिस को मेंड़ यानि कि अपनी टेस्टिमोनी में कारली और जेक ने अभी अभी जो भी सब कहा है, यह सब को सई है, पुलिस भी फिर वहां से चले जाते है, कारली और तो कारली जेग से बुछती है कि हम दोनों इंडिमेट हुए थे क्या तुमने वह भी रेकॉड किया था जेग कहता है कि हाँ कारली यह सब देखती है और फिर कहती कि इसी डिलीट कर दो जेग इसी डिलीट कर देता है जेग ने उनकी टेप छुपा कर रखी थी जहां पर उसन करती है तब उससे पता जलता है कि ना हमी ओर जेग इन दोनों में रिलेश Macron थिये जेक वापस आजाता है और उसे पता जलता है कारली को उसकी टेप मिल कहीं है बहुत नहीं तोनों जो है यह वर्ड्स में एक्सप्रेस भी नहीं हो सकता कारली जो टेप लगाई थी यह चल ही रही थी इसी टेप में नयोमी जिस रात मरी थी वह पे रेकॉड हुआ है उसे किसी ने पूछ किया था यह उसमें दिख रहा है कारली इस टेप को जूम करती है और रोटिस करती है य जेख जो भी सब करता है उसे बहुत गलत लगता है कारली के पास एक गहन है तो सब स्क्रीन्स वह फोट देती है इसके बाद रिमोट लेकर सब कुछ मिटा देती है वह जेख को कहती है कि रियल लाइफ जियो सही एक्सप्रियेंस लो यह सब गलत है और वहां से चली जाती ह वह जेख के साथ अब कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रहना चाती है अगर हम देखे तो जेख एक स्टॉकर टाइप ही कारेक्टर था हमेशा से उसकी कारली बद नजर थी कारली पहले ही अपने बहुत सारे साथ एक टॉक्सिक रिलेशन्शिप में वेज़ कर चुकी है कर देजिए चानल को सब्सक्राइब कर देजिए और में लुड़ेशन आइकों दो मनें मत पूलिए हम भी से मिलेंगे और एक नहीं मुई के साथ तबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिए